Kolkata rape murder का आरोपी संजय रॉय मजिस्ट्रेट के सामने फूट फूट कर रोया और रोते हुए ये कहा कि मुझे फंसाया जा रहा है। अब आखिर इस लाइन के पीछे क्या है और ये बोलने का मकसद क्या है मजिस्ट्रेट के सामने उस संजय रॉय का, जिसने अपना गुनाह इस घटना की शुरुआती वक्त में ही कबूल कर लिया था, जब तक सीबीआई इस जांच के मामले में आगे नहीं बढ़ी थी। अब सीबीआई इस मामले को कई एंगल से जांच आगे बढ़ा रही है। पहला एंगल कि ये मामला गैंगरेप का हो सकता है, संजय रॉय के अलावा इसमें किसी और की भी संलिप्तता हो सकती है। हालांकि जो डीएनए रिपोर्ट, फॉरेंसिक रिपोर्ट सामने है, उसके आधार पर अभी ये नहीं कहा जा सकता कि ये गैंगरेप है, लेकिन सीबीआई ने इस एंगल से अपनी जांच प्रक्रिया कंप्लीट नहीं की है। उसका कहना है वो स्वतंत्र जांच एजेंसी या फिर फॉरेंसिक रिपोर्ट वो बाहर से भी चेक करा सकती है ताकि ये थ्योरी पता चल सके। दूसरा एंगल ये है कि जल्द से जल्द पॉलीग्राफी टेस्ट का जब रिजल्ट आएगा तो पता चलेगा कि संजय रॉय जो कह रहा है उसमें कितनी सच्चाई है। संदीप घोष पूर्व प्रिंसिपल, उसकी भूमिका क्या है? अस्सी घंटे से ज्यादा वक्त तक उससे पूछताछ हो चुकी है, लेकिन अभी तक तस्वीर नहीं साफ हो पाई कि वो जो कह रहा है वो सच कह रहा है या नहीं। तो अब टेस्ट के जरिए उसके बारे में भी पता चलेगा। जिन सहयोगियों के बयान के आधार पर इस मामले की कई परतें खुली है, यानी पीड़िता के सहयोगियों के आधार पर, उनका भी टेस्ट होने जा रहा है। और इसके अलावा जो घटना के वक्त में मौजूद था एक वॉलंटियर, उसकी भी संलिप्तता मानी जा रही है। अब पॉलीग्राफी टेस्ट के जरिए बहुत हद तक तस्वीर साफ होनी है, लेकिन सीबीआई जिन जिन पहलू पे काम कर रही है मैं एक बार फिर आपके सामने बताती हूं। संदीप घोष कौन है, उसकी भूमिका किस तरीके से इस मामले में है? पूर्व प्रिंसिपल होने के नाते उसने इतनी लापरवाही कैसे होने दी? पुलिस ने अपनी जांच प्रक्रिया में जो लापरवाही की है उस पर देश की सर्वोच्च अदालत ने भी कई सारे सवाल खड़े कर दिए हैं। संदीप घोष को लेकर भी, कोलकाता की पुलिस को लेकर भी, घटनास्थल को लेकर जो वहां पे कंस्ट्रक्शन का काम शुरू हुआ उसको लेकर भी। और इस बीच सीबीआई के आने से पीड़िता के मां-बाप खुश हैं। उनका कहना है कि अब हमें जांच प्रक्रिया पे भरोसा है, अब हमें लग रहा है कि शायद हमें इंसाफ मिल जाएगा, पहले ऐसा नहीं लग रहा था। लेकिन सीबीआई जांच प्रक्रिया को आगे बढ़ा रही है। देश के मौजूदा वक्त में हाई प्रोफाइल केसेस में से एक है और पॉलीग्राफी टेस्ट के जरिए ये पूरी तस्वीर साफ करने की कोशिश हो रही है कि आखिर जो संदीप घोष बोल रहा है वो सच है, संजय रॉय जो बोल रहा है वो सच है, पीड़िता के जो साथी बोल रहे हैं वो सच है।
कौन सच कह रहा है? हालांकि अभी तक जितनी भी जांच प्रक्रिया में रिपोर्ट सामने आई हैं, उन सब के आधार पर सिर्फ और सिर्फ संजय रॉय की ही भूमिका दिख रही है। चाहे वो सीसीटीवी फुटेज हो, फॉरेंसिक रिपोर्ट हो, डीएनए टेस्ट हो, इन सभी में सिर्फ और सिर्फ संलिप्तता संजय की है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि संदीप घोष को क्लीन चिट मिल गया है। संदीप घोष का नाम कई सारे मामले में सामने आ चुका है और संदीप घोष ने पुलिस को लापरवाही कैसे करने दी घटनास्थल को लेकर या एफआईआर दर्ज करने को लेकर, इससे जुड़े हुए कई सारे सवाल उससे पूछे जा रहे हैं और आने वाले वक्त में भी उससे सवाल पूछे जाएंगे।